दोस्तो सुसांत के रूम का ताला तोड़ा गया था तो उस रूम में सुसांत थे ही नहीं चावी वाले रफीक ने बताया CBI को सारा सच जीहां आपको बता दे सुसांत सिंग राजपूत केस में आज भी कई सारे ऐसे खुलासे होते हैं जिसे जानने के बाद जिसे सुनने के बाद हर कोई हैरान हो जाता है अब इसी वीच आपको बता दे सुसांत केस में अब जो ख़बर निकल कर आ रही है उसने हर किसी को हैरान कर दिया है दरसल आपको बता दे कि अब जो हमारी CBI की टीम है वो जानने का परियास कर रही है कि आखिरकार सुसान सिंग राजपूत केस में क्या क्या चीजे हुई थी और किसने सुसान के साथ इस पूरे कांड को अंजाम दिया है अब आपको बता दे जब CBI की टीम ने एक बार फिर से नए सिरे से जांश सुरू की है तो उस चाभी वाले को बुला कर पूश्टाच सुरू कर दी जो कि सुसान सिंग राजपूत के कमरे को खोल कर सबसे पहले कमरे के अंदर इंटर हुआ था अब दोस्तो जैसे ही CBI की टीम ने उस सक्स को बुला करके और फिर पूश्टाच की है तो दा के जा रहा है कुछ बड़े और भैंकर खुला से हुए है जिसमें ये पता चल गया है कि आखिरकार ये जो रफीक है ये किस तरह से सुसान सिंग राजपूत के कमरे में गया और जब गया तो वहाँ पर देखता है कि सुसान सिंग राजपूत तो वहाँ पर थे ही नहीं और वहाँ पर सुसान सिंग राजपूत की जगे पर उनका सारा समान बिखरा हुआ है और साथे साथ ऐसा लगता है कि बहुत बड़ी साजिस के तहत सुसांत के साथ इस पूरे कांड को अन्जाम दिया गया है अब जिस तरह से रफिक ने CBI को ये पूरी जानकारी दी है तो CBI की टीम भी पूरी तरह से हैरान है CBI की टीम अब जानने में जुट गई है कि आखिर कार जब सुसान सिंग राजपूत वहाँ पर नहीं थे तो फिर किसने इस पूरे कांड को और कैसे अंजाम दिया कैसे सुसान सिंग राजपूत को फिर कमरे में लाकर रखा गया तो यही था वीडियो में वीडियो को लाइक करना इसे सेर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना